नमस्कार, स्वागत है। मैं हूँ कृष्णानंद सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज के इस वीडियो के माध्यम से समय सारणी अर्थात टाइम टेबल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। बिहार सरकार शिक्षा विभाग की ओर से समय सारणी निर्धारित की गई है, वह कक्षा एक से बारह तक समय सारणी निर्धारित है। किस कालांश में आप किस विषय को लेकर के आएंगे जो कि बच्चों को सुविधा हो, पढ़ने में कोई कठिनाई ना हो, हर बिंदु पर विश्लेषण करेंगे इस वीडियो में। समय सारणी का महत्व एवं उपयोगिता क्या है उसको अच्छी तरह से समझने का प्रयास करेंगे। विद्यालय की अनेक प्रकार की दैनिक क्रियाओं को सुव्यवस्थित रूप से संचालित करने के लिए एक श्रेष्ठ एवं संतुलित समय सारणी अर्थात टाइम टेबल बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। वस्तुतः समय सारणी एक ऐसा दर्पण है, एक ऐसा मिरर है जिसमें विद्यालय के समस्त शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक कार्यक्रम उसमें प्रतिबिंबित होता है, यानी कि उसका इमेज बन जाता है। समय सारणी के निर्माण में कालांश और कालांश अर्थात कहने का अर्थ हो गया कि जो घंटी हुई उस कालांश में कौन सा विषय समाहित करना है, वह भी महत्वपूर्ण बातें होती है। सबसे पहले जो विभागीय नियम दर्शाए गए हैं, जो विभाग के अनुसार से जो नियम बनाया गया है उसका तो फॉलो करना ही है, यानी कि जो विभाग का नियम है उसका पालन करते हुए समय सारणी में किस विषय को उसमें समाहित करना है उसको हम लोग समझेंगे। शिक्षकों के हितों का भी ध्यान रखना है। शिक्षक के हितों के कहने का अर्थ हो गया कि कौन से शिक्षक किस विषय में उपयुक्त हैं। हालांकि हर विषय के लिए स्पेशलाइज्ड जो शिक्षक होते हैं उसकी बहाली होती है। हर विषय के अलग-अलग शिक्षक होते हैं और वह शिक्षक उस विषय में निपुण होते हैं, महारत हासिल किए होते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी कुछ शिक्षकों के हितों की बातों को भी सुविधा अनुसार से समय सारणी में दर्शाई जाती है। उसके बाद अगला है कि संसाधनों की भी स्थिति, विद्यालय में क्या-क्या संसाधन है, चाहे वह मानव संसाधन हो या तो मटेरियल से रिलेटेड संसाधन हो या तो फिर कक्षा और कक्ष से रिलेटेड संसाधन हो, उसको भी ध्यान में रखा जाता है। शिक्षक और छात्रों में थकान की भी स्थिति को मद्देनज़र रखा जाता है कि छात्र किस विषय के बाद यदि वे थकान महसूस करते हैं तो फिर विषय में किस प्रकार से तब्दीलियां की जा सकती है, उसको भी हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग समझें कि बिहार सरकार शिक्षा विभाग की ओर से जो समय सारणी निर्धारित की गई है, तो फिलहाल चाहे कोई भी टाइमिंग हो, तो अभी हम लोग साढ़े छः बजे से विद्यालय प्रारंभ होगा। उस समय के अनुसार से जो घंटी निर्धारित की गई है सातवीं घंटी तक, यानी कि विद्यालय बारह बज के दस मिनट तक संपादित होगा, यानी कि वहाँ तक संपन्न हो जाएगा। साढ़े छः बजे से प्रारंभ होकर के साढ़े बारह बजे तक विद्यालय खुली रहेगी और उसमें घंटी का निर्धारण किया गया है। तो सिर्फ घंटी ही निर्धारित है, आपको उस कालांश में, उस घंटी में किस विषय को समायोजित करना है, किस विषय का सिलेक्शन करना है, उसको हम लोग यहाँ से समझने का प्रयास करते हैं। यह कक्षा वन से एट या तो कक्षा एक से बारहवीं तक के लिए निर्धारित है और इसमें आप अपने सुविधा अनुसार से उस विषय को किस घंटी में लेना है, किस घंटी में कौन सा विषय उपयुक्त होगा, उसे हम लोग समझें। प्रथम घंटी जो प्रथम कालांश कहलाता है, उसमें छात्र जब घर से विद्यालय की ओर आते हैं तो मानसिक रूप से वो तैयार नहीं होते हैं, उसकी तत्परता उतनी नहीं होती है, बशर्ते वह थकान से परे होते हैं, वह रिलैक्स में रहते हैं, लेकिन उसे विद्यालय में आने के जब जो ही विद्यालय पहुँचते हैं तो वह एकाग्रचित नहीं हो पाते हैं, वह तत्पर नहीं रहते हैं। तो वैसी स्थिति में जो पहली आपकी घंटी है तो उस घंटी में वैसे विषय को समाहित करना है जो आसान सा विषय हो। यानी कहने का अर्थ हुआ कि इस घंटी में आप आसान सा विषय रख सकते हैं और यह विषय बच्चों के लिए, छात्रों के लिए आसान किस प्रकार से निर्धारित होगा, वह प्रधानाध्यापक या शिक्षकों को बारीकी से हर बच्चों के साथ जब इंटरेक्ट होता है तो उसमें क्या कमियाँ हैं, कौन से विषय को अच्छी तरह से समझ सकते हैं, जो छात्रों की संख्या होती है उस अनुसार से वे प्रधानाध्यापक में इतनी कौशलता होती है, उसमें इतना ज्ञान होता है, क्योंकि प्रधानाध्यापक वैसे शिक्षकों को विद्यालय में बनाया जाता है तो सबसे वरीय हो हर दृष्टिकोण से, चाहे वह शैक्षणिक, प्रशैक्षणिक या तो बुद्धिमत्ता में या तो हर प्रकार के जो सामाजिक परिवेश के आधार पर जो समाज से जुड़ा हुआ है विद्यालय, तो उसमें कुछ न कुछ अनेक प्रकार की समस्याएँ उत्पन्न होती है छात्रों, अभिभावकों और शिक्षकों के साथ, तो उसको अरेंज करने में वह निपुण होते हैं प्रधानाध्यापक। तो प्रधानाध्यापक को चाहिए कि कौन सा विषय सबसे आसान है बच्चों के लिए, तो वह सुविधा अनुसार से सबसे आसान सा विषय रखेंगे। तो समान रूप से देखा जाए तो हिंदी विषय आप पहली घंटी में रख सकते हैं। हिंदी से रिलेटेड यदि आप प्रश्न करेंगे, कोई कहानी पढ़ करके, कविता पढ़ करके, तो बच्चों में एकाग्रता बढ़ेगी और धीरे-धीरे वे फिर एकाग्रचित होकर के अगले विषय, अगली घंटी को फेस करने के लिए तैयार हो जाएंगे। तो समान रूप से ऐसा होना चाहिए कि जो पहली घंटी है, पहला कालांश है, उसमें आसान सा विषय अर्थात हिंदी को आप रख सकते हैं। वन टू एट क्लास के बच्चों के लिए कर रहे हैं और यह वन टू ट्वेल्व के बच्चों के साथ भी इम्प्लीमेंट आप कर सकते हैं ऐसा। उसके बाद द्वितीय कालांश की बात करें, यानी कि दूसरी घंटी की, तो बच्चों में तत्परता और एकाग्रचित आ जाता है पहली घंटी समाप्त होने के बाद। तो यहाँ पे आपको आसान सा सब्जेक्ट नहीं, यहाँ पे कठिन सब्जेक्ट का चयन करना है और कठिन सब्जेक्ट के चयन से उसमें जो एकाग्रता और तत्परता आती है बच्चों में, तो उस सब्जेक्ट को अच्छी तरह से कंसंट्रेट होकर के समझने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो दूसरी घंटी आपकी हो गई। उसके बाद आगे चलिए तीसरी घंटी, तो दूसरी तीसरी इसमें बच्चे एकाग्रचित हो जाते हैं, तो इसमें दोनों घंटी में आप कठिन सब्जेक्ट को रख सकते हैं। उसके बाद तीसरी घंटी के बाद थोड़ा सा अल्पावकाश यानी कि कम समय के लिए बच्चों को रेस्ट देना चाहिए। उससे होता है क्या, चौथी घंटी को फेस करने के लिए, चौथी घंटी का सामना करने के लिए पुनः वह तरोताज़ा हो जाते हैं। तो चौथी घंटी में पुनः आपको सरल विषय का चयन करना है। सरल विषय जो हो जाए उस बच्चों के आधार पर, क्योंकि आप उस बच्चे की मानसिक स्थिति, शैक्षणिक स्तर सारे चीज़ों से अवगत हैं, तो उसी अनुसार से प्रधानाध्यापक को चाहिए कि जो चौथी घंटी हो उसमें सरल विषय का सिलेक्शन निश्चित रूप से होना चाहिए। उसके बाद पांचवी घंटी जो बताया गया है उसे मध्यांतर होना चाहिए, क्योंकि चार घंटी के बाद बच्चे की जो टाइमिंग होती है चार घंटे के लगभग हो जाती है, तो उसे भूख की अनुभूति होती है, भूख उसे अनुभव हो जाता है, भूख लग जाती है, तो उसे मध्यांतर यानी कि एमडीएम इस समय दे दिया जाना चाहिए। उसके बाद हम लोग एक सामान्य बातें कर रहे हैं। उसके बाद जो समय सारणी दी गई है बिहार सरकार शिक्षा विभाग की ओर से, उस पर भी आएंगे। उसके बाद छठी घंटी में आप कठिन विषय को रखेंगे। कारण इसका है कि मध्याह्न भोजन करने के बाद बच्चे पुनः तरोताज़ा हो जाएंगे, उसमें एक अलग प्रकार की एनर्जी आ जाती है और फिर उस कठिन विषय को समझने के लिए वे तैयार हो जाते हैं। फिर सातवीं घंटी आपका सरल हो जाएगा, क्योंकि सातवीं घंटी से आठवीं घंटी आते आते बच्चे का दिमाग घर की ओर मुखातिब हो जाता है। बच्चे तत्पर होने लगते हैं, बच्चे उत्सुक होने लगते हैं कि अब छुट्टी मिलेगी विद्यालय में, हमें घर जाना है। तो उस समय शिक्षकों को प्रयास करने के बावजूद भी बच्चे मानने के लिए तैयार नहीं होंगे, उसका दिमाग घर की ओर चला जाएगा। तो उस स्थिति में वहाँ पे आपको सरल विषय का चयन करना है। बिहार सरकार शिक्षा विभाग माध्यमिक शिक्षा निदेशालय के द्वारा एक आदेश निर्गत था, जिसमें विद्यालय संचालित करने की बातें साढ़े छः बजे से ग्यारह तीस बजे पूर्वाह्न तक, उसके बाद ग्यारह तीस में एमडीएम अर्थात मध्याह्न भोजन यानी मध्यांतर की बात कही गई थी और उसमें समय सारणी भी निर्धारित था। प्रार्थना पहली घंटी, दूसरी घंटी, तीसरी घंटी, चौथी घंटी, आप पत्र देख सकते हैं स्क्रीन पे। उसके बाद दस पचास से ग्यारह तीस मिशन दक्ष यानी कि विशेष कक्षाएँ चलाने की बात कही गई थी। उसके बाद ग्यारह तीस से बारह दस तक छात्र छात्राओं के लिए मध्याह्न भोजन यानी साढ़े ग्यारह बजे के बाद बारह दस तक मध्याह्न भोजन की व्यवस्था की गई थी। यह पत्र दिनांक छः छः दो हज़ार चौबीस को जारी किया गया था और इसका ज्ञापांक ग्यारह सौ इकतालीस था। इसके तुरंत बाद पुनः एक पत्र जारी किया गया। यह पत्र पत्रांक सत्रह सोलह बिहार सरकार शिक्षा विभाग मध्याह्न भोजन योजना निदेशालय द्वारा जारी किया गया था और इसमें विषय था कि विद्यालय में बच्चों को दिए जाने वाले मध्याह्न भोजन के समय निर्धारण से संबंधित था। इसमें कहा गया था कि ग्रामीण क्षेत्रों में विद्यालय अवधि में पूर्व कई बच्चे द्वारा अल्पाहार नहीं करने का प्रचलन है। आप पत्र देख सकते हैं स्क्रीन पे। कारण मध्याह्न भोजन के संचालन के समय में स्थानीय आवश्यकता अनुसार समय निर्धारित करने की आवश्यकता महसूस की गई और कहा गया कि विद्यालय में बच्चों को मध्याह्न भोजन देने हेतु आवश्यकता अनुसार समय निर्धारित कर सकते हैं और जिला शिक्षा पदाधिकारी को यह कहा गया कि आप अपने स्तर से इसको सुधार कर सकते हैं और यह पत्र आठ छः दो हज़ार चौबीस की तिथि में आई थी। जिला शिक्षा पदाधिकारी बांका से यह पत्र निर्गत है और इसमें जो मध्याह्न भोजन की बातें कही गई थी कि जिला शिक्षा पदाधिकारी अपने क्षेत्र के आवश्यकता अनुसार से किस समय दिया जाना चाहिए बच्चों का एमडीएम, और इसमें स्पष्ट रूप से निर्देश था कि जो समय निर्धारित किया गया है उस समय में कोई तब्दीली नहीं होनी चाहिए। साढ़े छः बजे से बारह दस तक सभी कार्यक्रम पूरा हो जाना चाहिए। तो इसी के आधार पर जिला शिक्षा पदाधिकारी बांका के द्वारा यह पत्र निर्गत है। इसमें उसी प्रकार से मेंशन किया गया और पाँचवीं घंटी जो बताई गई है नौ पाँच से नौ पैंतालीस तक, उसके बाद नौ पैंतालीस से दस बीस, इसी में मध्याह्न भोजन की बातें कही गई है। उसके बाद दस बीस से दस पचपन में छठी घंटी, उसके बाद सातवीं घंटी और ग्यारह तीस से बारह दस तक में यहाँ पे कक्षा तीन से आठ के विद्यार्थियों के लिए मिशन दक्ष अंतर्गत कक्षाएँ चलेगी। उसके बाद कक्षा नौ से बारह तक के विद्यार्थियों के लिए विशेष कक्षा का संचालन, जो बच्चे मिशन दक्ष एवं विशेष कक्षा से आच्छादित नहीं है उनके लिए खेल कूद, पेंटिंग एवं अन्य सृजनात्मक गतिविधि होगी। कहने का अर्थ हो गया कि सभी बच्चे जो साढ़े छः बजे से बच्चे आएंगे, सभी बच्चों को बारह दस तक रखना है विद्यालय में, और उसमें जो बच्चे नामांकित हैं, जो बच्चे चिन्हित हैं मिशन दक्ष के लिए, विशेष कक्षा के लिए, उन बच्चों के लिए स्पेशल क्लास चलाई जाएगी। और जो शेष बच्चे बच जाते हैं, जो चिन्हित नहीं है मिशन दक्ष या तो फिर विशेष कक्षा के लिए, वे बच्चे खेल कूद, पेंटिंग इत्यादि में वे भाग लेंगे और बारह बज के दस मिनट तक सभी बच्चे विद्यालय से घर की ओर प्रस्थान करेंगे। तो यह समय सारणी, उसमें संशोधन किया गया है मध्याह्न भोजन को लेकर के। इसके बाद हम लोग आगे देख लें कि यह जो समय सारणी का महत्व है, इसमें क्या-क्या बातें निर्धारित की जानी चाहिए। विद्यालय कार्यक्रमों का ज्ञान, समय सारणी एक महत्वपूर्ण चीज़ है। इसमें विद्यालय में क्या-क्या कार्यक्रम निर्धारित किए गए हैं, किस समय कौन से कार्यक्रम चलाए जाएंगे, उन सारी बातें इससे स्पष्ट हो जाती है समय सारणी से। उसके बाद निरीक्षण की सुविधा, कोई भी निरीक्षी पदाधिकारी जब विद्यालय पहुंचेंगे तो समय सारणी के आधार पर ही वे समझ जाएंगे कि विद्यालय किस प्रकार से संचालित हो रहा है, किस समय में कौन से कार्य संपादित किए जा रहे हैं। उसके बाद कार्य वितरण में समानता, विद्यालय में शिक्षकों की संख्या होती है तो उन शिक्षकों को समान रूप से कार्य का निर्वहन करना पड़ता है और सभी शिक्षक समान रूप से कार्य का निर्वहन करें, उसके लिए समय सारणी का होना नितांत जरूरी हो जाता है। थकान एवं शिथिलता में कमी होती है इससे। उसके बाद पांचवा है समय और श्रम का सदुपयोग होता है। जो समय निर्धारित किया गया है साढ़े छः बजे से, चाहे किसी भी समय की बातें हों, जब ये कक्षाएं चलती हो, चाहे डे हो या मॉर्निंग हो या कोई भी समय हो, तो उस समय जो समय निर्धारित किया गया है उसमें समय का सदुपयोग होता है और जो शिक्षक द्वारा श्रम और परिश्रम बच्चों के प्रति किया जाता है अध्यापन कार्य में, उसका भी सदुपयोग होता है। कार्य कुशलता में वृद्धि होती है, शिक्षक एक उसमें संततता आ जाती है, कंटिन्यूटी, और एक के बाद एक वो अगले सब्जेक्ट को आगे की ओर बढ़ाते हैं तो उसके कार्य कुशलता में भी वृद्धि होती है, वे कार्य उसका जो स्किल है वह डेवलप होते जाता है। उसके बाद कार्यों में नियमितता होती है, यह भी हम लोग पढ़े ही। उसके बाद अनुशासन स्थापना भी इससे समय सारणी से हो जाती है। बच्चे भी अनुशासित हो जाते हैं और बच्चे समझने लगते हैं कि किस समय कौन सी घंटी होगी, कौन सा कालांश होगा, कौन सा विषय हमें पढ़ना है। उस अनुसार से बच्चे एक डिसिप्लिन में आ जाते हैं, यानी कि अनुशासन के कायदे में अनुशासन पालन करने लगते हैं। इसके बाद समय सारणी निर्माण में मुख्य बातें, इसकी चर्चा हम लोग किए थे कि विभागीय नियम के अनुसार से जो विभाग नियम बनाती है उस नियम का भी फॉलो करना है और उससे आगे पीछे नहीं होना है, बशर्ते उसमें जो सरल और कठिन सब्जेक्ट हो उसको आप किस प्रकार से सेलेक्ट करेंगे वह आपके विवेक यानी कि प्रधानाध्यापक के कार्य कौशल पे डिपेंड करता है। अब हम लोग महत्वपूर्ण बातें यहाँ पे समझें। समय सारणी साढ़े छः बजे से स्कूल खुलना है, उसके बाद प्रार्थना होगी। पहली घंटी में हम लोग इसकी चर्चा किए थे, लेकिन इसको एक टेबल के तरह से हम लोग समझ लेंगे और आप यदि आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी लेकर के रख सकते हैं और इसी अनुसार से आप विद्यालय में सब्जेक्ट का सिलेक्शन कर सकते हैं। तो पहली घंटी है हिंदी, जो कि आसान सा सब्जेक्ट से होगा। समझ रहे हैं इस बात को कि बच्चे विद्यालय जब आएंगे तो विद्यालय आने के बाद वे पढ़ाई में इन्वॉल्व नहीं होना चाहेंगे, वे तत्पर नहीं होंगे, उनकी एकाग्रता नहीं होगी इस समय। तो उस समय चाहिए आपको कि आसान सा सब्जेक्ट, यानी कि पहली घंटी में आसान सा सब्जेक्ट रखेंगे और वह आपके नज़र में, आपके दृष्टिकोण से यदि हिंदी है तो हिंदी रख लेंगे। उसके बाद दूसरी घंटी में या कठिन विषय का यहाँ पे चयन करना है दूसरी और तीसरी घंटी में, तो गणित और विज्ञान का यहाँ पे सिलेक्शन कर सकते हैं। कारण गणित को समझने में और विज्ञान को समझने में थोड़ी सी उन्हें मशक्क़त करनी पड़ेगी। पहली घंटी के बाद बच्चे एकाग्रचित हो जाएंगे, वह ध्यान देने लगेंगे और अच्छी तरह से इन विषय को समझ सकते हैं। उसके बाद तीसरी घंटी, तीसरी घंटी हो गई। तीसरी घंटी के बाद हम लोग उसमें चर्चा किए थे कि यहाँ पे थोड़ा सा विश्राम होना चाहिए, लेकिन यहाँ कुछ वैसी बातें नहीं हैं। उसके बाद कंटिन्यू है, लगातार है, आठ तीस से आ, उसके बाद नौ पाँच है, ये चौथी घंटी होगी। चौथी घंटी में आप फिर कठिन सब्जेक्ट को लेंगे। तो कठिन सब्जेक्ट में आप हो सकता है अंग्रेजी रख लें, अंग्रेजी क्योंकि यहाँ की जो भाषा नहीं है क्षेत्रीय भाषा, तो उनको हो सकता है परेशानी हो, तो कठिन सब्जेक्ट को रखेंगे। जो आपको सुविधा लगे कठिन सब्जेक्ट में उसको रख लेंगे। उसके बाद पाँचवीं घंटी जब आएगी तो सरल विषय का सिलेक्शन करना है और जो समय सारणी बिहार सरकार शिक्षा विभाग की ओर से जारी की गई है उसमें यह नौ पैंतालीस से दस बीस यहाँ पे मध्याह्न भोजन योजना जो कि कक्षा एक से आठ के बच्चों को लिए दिया जाता है। उसके बाद यह जो मध्याह्न टाइम होगा नाइन टू ट्वेल्व के बच्चे होंगे तो अपना भोजन जो भी नाश्ता ब्रेकफास्ट है वे करेंगे। तो यह हो गया आपका एमडीएम। अब आगे देखिए कि जो छठी घंटी है तो जब एमडीएम वे करेंगे बच्चे, खाना खाएंगे बच्चे, चाहे कोई भी बच्चे हो, एक से आठ हो या तो फिर नौ से बारह तक के बच्चे हों, तो उसमें पुनः एक नई ऊर्जा प्राप्त हो जाएगी, नई एनर्जी आ जाएगी। उसके बाद यहाँ जो छठी घंटी है यहाँ पे कठिन विषय का पुनः आपको सिलेक्शन करना है। यहाँ पे उसके मानसिक जो व्यायाम है, मानसिक कसरत है, वहाँ पे कठिन विषय से करेंगे तो वो अच्छी तरह से समझने लगेंगे। उसके बाद सातवीं घंटी में पुनः सरल विषय आपको सिलेक्ट करना है, क्योंकि सातवीं घंटी के बाद या जो सातवीं घंटी प्रारंभ होंगी यहाँ से बच्चे टोटली डिपेंड हो जाते हैं कि अब हमें विद्यालय से घर की ओर प्रस्थान करना है। उसके मन में यह बातें चलने लगती है। बच्चे शिक्षक को भी तंग, बच्चे शिक्षक को तंग करने लगते हैं, परेशान करने, सर छुट्टी दीजिए, घर जाना है, आ, कितना समय हुआ। बार बार बच्चे शिक्षकों से यह प्रश्न पूछते रहते हैं कि कितना बज गया सर, हमें घर जाना है। ऐसे तो इस समय जो सातवीं घंटी है आपकी, सरल विषय को सिलेक्ट करेंगे और ग्यारह तीस से बारह दस में जो मिशन दक्ष की बातें कही गई है तो यहाँ तक सभी बच्चे रहेंगे और मिशन दक्ष और जो विशेष कक्षा के बच्चे हैं, यह मान लीजिए आपकी आठवीं घंटी हो गई, यहाँ तक बच्चे रहेंगे। तो इस प्रकार से यदि आप अरेंज करते हैं, चाहे वह विद्यालय साढ़े छः बजे से बारह दस तक हो या तो फिर विद्यालय साढ़े नौ बजे या नौ बजे से पाँच बजे तक संचालित हो, तो इस तरह से जब समय सारणी शिक्षा विभाग की ओर से जारी की जाएगी तो उसको इसी आधार पे सरल विषय और कठिन विषय, सरल विषय और कठिन विषय कहाँ कहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है, इस आधार पे आप बना सकते हैं। बस आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, good bye.